हलो फ्रेंस! सभी को मेरा न्वा इशकार! आज हम भरवा करएला बनानी चल रहे हैं यह हमने स्झोटे साइज का करएला लिया है इसको हम धूल लिए है अच्छे से अब इसको हल्का साइ हम निकालेंगे इसका छील का, इसके बार हम इसको बनाइएंगे इस तरह से हवागा से निकाल लेंगे इस तरह से हम सबी करालो को हलका से छेल लिये हैं अब इसको हम इसतरह से क्ट करेंगे ए देखीए इस तरह से हम कट करके इसका बीज जो है निकाल लेंगे इसमें बहुत चोटा चोटा बीज है तो हम इसको निकाल लेते हैं इसको हम बीज निकाल लेंगे इसमें ताकि मसाला भरने में आसानी हो जाए यह देखी इसको हमें इस तरह से खाली करके रख दिले रहे हैं इस करेलो को इस तरह से हम खाली कर लिए हैं इसका बीज निकाली हैं इसका बीज इस तरह हम रखे हैं इसको भी मसाले में भी हम डाल के पताएंगे इसको हल्का सा थोड़ा गरम पानी में डाल दे रहे हैं इसमें आगा चम्मच की नमक डालेंगे, इसको लगभग दस मिनट ही पकाएंगे, जागा पकाएंगे नहीं, ताकि तीखा पन इसका निकल ज़या है, हम एक बड़ा टमाटल लिए हैं, इसको हम पीस के लख लेंगे, अलग से कटोरी में, और एक बड़ा हमारा प्याज है, दस पंद्रा लैसुन की कलिया है, और छोटा साधरक, इसको मिक्सी में पीस के, पेश्ट बनाके अलग से कटोरी में रख ले रहे हैं, यह हमारा करेला बॉयल हो गया है, इसको हम इस तरह से निकाल के रख लिए हैं, थोड़ा ठंदा हो जाए, तब तक हम मसाला को फ्राई कर लेते हैं, यह हम छोटा चमच से राई लिए हैं एक छोटा चमच हम लिए हैं खड़ी धनिया एक छोटा चमच हम लिए हैं सौंफ एक छोटा चमच लिए हैं जीरा और आभा छोटा चमच लिए हैं मेथी डाना और इससे हम तेल में फ्राई किरेंगे तो डाल रहे हैं इसमें तेल हमारा गरम है अब मेधी राना डाल रहे हैं तो त्याज और लेक्टून देड़ा कपेश गणाए हैं तो यह अधा छोटा चमछ हमारा गरम मसाला है एक चमछ हम धन्य पाउडर डाल रहे हैं एक चमछ हमिस में हर्दी डाल रहे हैं आधा चमछ हमिस में मिर्शा डाल रहे हैं पाउडर सभी मसाले को मिलाएंगे इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे जोई में पत्षाई करेंगे सभी मसाला हमारा पाउड़िया है इसमें भी तमाटा डालेंगे इसमें हम नमग डाल दिए इसमें नमग डाल दिए इसको हम प्लेट में निकाल देते हैं ठंदा हो जाए तब इसमें भरेंगे इसमें मसाला हमारा ठंदा हो गया इस तरह हम करेवलो को खोल के इसमें भर लेंगे ट्रक्षास करांचा है या तो हम तीली समसे को हम अबनक़ हो इसको निका ले को इस ततरह से करेले को मनाें के रोले रख लिए हो mamma इस तरह से हम सभी करेले को थागे से लपेट के बांद लिए हैं ताकि मसाला बाहर न निकले इसको हम तेल में फ्राइए करेंगे तेल हम तोड़ा जादा ही जालेंगे कि ताई होगा तक पढ़ेगा तेल हमारा रिकासा जादा है इसको हम पलत-पलत के पकाएंगे फ्रैन्स यह हमारा करेला बंके की रड़ी हो गया है अब इस में दहागे निकल लेते हैं इस तरीके से हमारे दहागे निकल रहे है कि सारे दवको में निकाल लेते हैं यह हमारा भर्वा करेला बन के रेडी है इस तरह से फ्राइब हुआ है यह बहुत ही तेश्टी होता है रोटी से पराठा पोड़ी चाहिए जिसे आप खासते इसको रख भी सकते हैं 2-3 दिन के लिए खराब नहीं होता और मेरा तरीका पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक क शेयर करिए कि सब्सक्राइब करना ना भूलें प्रीज दोस्तों धन्वाद